जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा RPF SI plus constable भर्ती 2024 की। हम जानेंगे कि अभी तक कितने फॉर्म भरे जा चुके हैं, क्योंकि कंपटीशन लेवल दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। ऐसे में फॉर्म भरने वाले अभ्यर्थियों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। लास्ट टाइम आपका कट ऑफ क्या था, आने वाले समय में आपका सेफ स्कोर क्या होने वाला है, कैसे आप अपनी एक सीट कंफर्म कर सकते हैं, इन सभी बातों का डिस्कशन आज मैं अपनी इसी वीडियो में करने वाला हूं। आपसे बस रिक्वेस्ट इतना है कि चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली मेरी हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं। पहले हम कुछ प्रीवियस ईयर डाटा ले लेते हैं। प्रीवियस ईयर मतलब जो पिछले साल का है। बात करते हैं 2018 की। 2018 में जब आप देखेंगे तो आपकी जो एज मांगी गई थी 18 से 25 साल मांगी गई थी, लेकिन इस बार 2024 में जो आपकी मांगी गई है वो 18 से 25 तो मांगी गई है, लेकिन सभी को तीस तीन साल की यहाँ पर छूट दे दी गई। वहीं पर S C S T O B C को 5 साल, यानी कि कुल मिलाकर आपकी एज का भी डिफरेंस यहाँ पर पड़ेगा। तो जो ओवर एज हो गए हैं वो भी फॉर्म डालेंगे। ठीक, दो चीज़ें आपको समझ में आ गई। दूसरी हम बात करेंगे टोटल पोस्ट की। तो पिछली बार जो एसआई की वैकेंसी थी वो थी, सॉरी पिछली बार जो एक एसआई की वैकेंसी थी वो थी 1120, वहीं इस बार जो वैकेंसी है वो है चार सौ बावन, यानी कि पूरे पूरे आधे का अंतर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। कांस्टेबल की जो वैकेंसी थी वो 8619, वहीं जो इस बार कांस्टेबल की वैकेंसी है वो है 3756। ठीक है, तो ऐसे में आप देख लीजिए टोटल पोस्ट थे नौ हज़ार सात सौ उनतालीस और अभी जो आया है 4208। तो यहाँ पर लगभग लगभग दो गुने का अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक, तो यानी कि आप मोटा मोटा तो आप ये समझ ही लीजिए कि कंपटीशन का लेवल आपका दो गुना तो ऐसे ही बढ़ गया। जब फॉर्म की हम बात करते हैं नंबर ऑफ पोस्ट की, दो गुना आपका ये कंपटीशन बढ़ गया, प्लस एज में जो रिलैक्सेशन 3 साल और 5 साल दे दी तो इसमें आपका बढ़ गया। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि लास्ट ईयर वैकेंसी में कितने फॉर्म भरे गए थे। तो आप जब देखेंगे तो इसका एक डाटा भी है, पेपर आया था, मैंने एक वीडियो बनाई थी इससे पहले, उसमें एक पेपर की कटिंग भी लगाई थी कि लास्ट ईयर जो आपके फॉर्म भरे गए थे वो उनसठ लाख फॉर्म भरे गए थे टोटल मेल एंड फीमेल मिलाकर, fifty nine lakh. कितने पदों के लिए? नौ हज़ार सात सौ उनतालीस पदों के लिए। वहीं जब इस बार हम बात करेंगे, अब हम बात करते हैं कुछ इस साल के डाटा पर कि 15 अप्रैल से आपके फॉर्म भरना चालू होते हैं। 15 अप्रैल से आप फॉर्म फिल करना चालू करते हैं और यहाँ पर जो पहला रजिस्ट्रेशन नंबर आता है वो ये आता है, ठीक है। वहीं आज जब हम बात करते हैं 5 मई की, तो 5 मई में जो रजिस्ट्रेशन नंबर आता है वो ये आता है। रैंडम भी हो सकता है ये रजिस्ट्रेशन नंबर, स्टेट वाइज भी हो सकता है इसको बनाया गया हो, लेकिन ये आंकड़ा अगर इस हिसाब से निकालते हैं तो ये कहीं ना कहीं आता है 18 से 22 लाख फॉर्म का आंकड़ा ये आ जाता है। कितना आता है? 18 से 22 लाख। और अभी आपके पास दिन कितने बचे हैं? पूरे पूरे 10 दिन बचे हैं फॉर्म भरने के लिए। और इन 10 दिनों में कम से कम 2 से 3 गुने का इजाफा आप देखेंगे। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चों के डॉक्यूमेंट्स अभी इनकम्प्लीट हैं। मेरे पास पर डे मैसेज आते हैं ऐसे बच्चों के जो बोल रहे हैं कि सर मेरा अभी कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बना है, सर मेरा अभी आधार कार्ड में नाम गलत है, कोई कह रहा है मेरा मार्कशीट में नाम गलत है। तो ऐसे बच्चों को जब कंपाइल करेंगे, क्योंकि अभी 10 दिन बाकी है और सभी बच्चों का ये माइंडसेट है कि अभी मेरे पास पर्याप्त समय है, मैं अपने सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट कर लूँगा। तो ये संख्या जब अभी अभी तक आप ये संख्या 22 लाख देख रहे हैं तो कम से कम ये संख्या आपकी जाएगी 50 टू 60 लाख तक। 60 लाख फॉर्म आपके कम से कम इसमें भरे जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ आपको एज में रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगी, नंबर ऑफ वैकेंसी भी यहाँ कम है तो कंपटीशन लेवल भी बढ़ेगा। सबसे बड़ी बात आती है आरपीएफ में क्वालिफिकेशन की। आप सिंपली टेंथ पास हैं, परसेंटेज की यहाँ बात ही नहीं हो रही है कि आपको कितने परसेंट लाना है, क्या करना है, कोई यहाँ बात नहीं होती। केवल सिंपली आप टेंथ पास हैं, आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं आप ग्रेजुएट हैं, आप एसआई के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ना ही आपसे मांगा जाता है कि आप बीटेक हो, एमटेक हो या आपके पास कोई टेक्निकल डिग्री हो, कुछ भी नहीं मांगा जाता है। Railway में जो टेक्नीशियन की वैकेंसी आती है उसमें आईटीआई, पॉलिटेक्निक वगैरह सब कुछ मांगते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो सिंपली टेंथ पास ग्रेजुएट जो कैंडिडेट हैं वो इसमें फॉर्म भरेंगे। तो ये संख्या आपको देखने को मिलेगी साठ से पचास से साठ लाख के बीच, ठीक। तो यहाँ आप मोटा मोटा ये जानिए कि आपकी जो अभी दस दिन बाकी हैं तो एक सीट पर कम से कम सात सौ कैंडिडेट आपके साथ फाइट करेंगे कांस्टेबल के लिए। कांस्टेबल की एक सीट के लिए कम से कम 700 कैंडिडेट आपसे फाइट करने वाले हैं। अब आपको सोचना है कि उन 700 लोगों से कैसे आपको आगे जाना है। वहीं अगर आप एसआई का फॉर्म भर रहे हैं तो एक सीट के लिए आपको 900 कैंडिडेट से लगाकर 1000 कैंडिडेट से फाइट करने को मिलेगा। अभी ये डाटा इनकम्प्लीट है, जब पूरा डाटा आ जाएगा, फॉर्म फिलअप हो जाएंगे, फिर इसके बाद मैं बता दूंगा कि कितने फॉर्म भरे गए हैं, सब कुछ बता दूंगा। लेकिन अभी मोटा मोटा आप ये मान के चलिए कि कम से कम एक सीट के लिए कांस्टेबल को 700 लोगों से और एसआई के लिए एक सीट पर 900 से 1000 लोग कंपटीशन रहेगा।
अब हम बात करते हैं कि हमारा safe score क्या रहने वाला है। तो मैं पिछले ईयर का डाटा उठाकर बात करता हूँ। कट ऑफ की अगर हम बात करते हैं तो कट ऑफ आप पूछेंगे कि आपने ये कट ऑफ कैसे निकाली, तो कट ऑफ निकालने का सिंपल तरीका, जोन वाइज कट ऑफ गई थी आपकी, सॉरी ग्रुप वाइज कट ऑफ गई थी, तो सभी ग्रुप का आप ले लेंगे और उसको डिवाइड कर देंगे तो आपका एक औसत कट ऑफ आ जाती है। नॉर्मलाइजेशन के बाद कहीं कहीं आप कट ऑफ 120 तक चली गई थी, कहीं कहीं 110 गई थी, 59 भी, लेकिन उसका जब औसत निकालेंगे तो यही आएगा। तो अगर हम बात करते हैं 2018 मेल एंड फीमेल की, तो जनरल की जो कट ऑफ यहाँ पर गई थी वो 86.95 गई थी। वहीं ओबीसी की जो कट ऑफ गई थी 89.92, एससी की गई थी 76.09, वहीं एसटी की जो कट ऑफ गई थी वो 72.49। 2018 में ईडब्ल्यूएस का कोई कॉलम हुआ नहीं करता था, इस वजह से ईडब्ल्यूएस का कोई भी यहाँ पर मैंने नहीं लिखा। वहीं फीमेल की अगर हम बात करें जनरल में तो 57.86, ओबीसी में 57.15 और एससी में 49, 48.59, एसटी में 50.19। ये हमारी कट ऑफ गई थी 2019 में। लेकिन यहाँ नंबर ऑफ वैकेंसी ज़्यादा थी और फॉर्म भी उसी रेशियो में भरे गए थे। लेकिन यहाँ आप देखेंगे कि आपका फॉर्म ज़्यादा भरे जा रहे हैं और नंबर ऑफ वैकेंसी कम है, तो इस बार आपकी कट ऑफ इंक्रीज होने वाली है। तो मोटा मोटा एक आंकड़ा जो मैंने निकाला है उसके अकॉर्डिंग जो यहाँ पर मेल कैंडिडेट की जो कट ऑफ जाएगी कम से कम 105 नंबर जाएगी। आप अपना टारगेट बना कर रखिए 105 नंबर का। वहीं जो S C S T candidate है उनका जाएगा, सॉरी ओबीसी कैंडिडेट जो है उनका जाएगा 100 नंबर, और जो S C S T candidate है 90 नंबर, और जो सॉरी एससी के 90 नंबर, एसटी का 85 नंबर, वहीं ईडब्ल्यूएस का 98 नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप मोटा मोटा आंकड़ा ये मान के चलिए कि आपको 85 से 110 के बीच लाना ही लाना होगा। अगर इससे कम आप नंबर लाते हैं तो सिलेक्शन में आपको दिक्कत, क्योंकि आप देख रहे हैं कि आपको यहाँ 700 से 800 कैंडिडेट को पीछे छोड़ना है। अगर उन्हें पीछे छोड़ना है तो बहुत सीरियसली आपको तैयारी करनी होगी। वहीं फीमेल की अगर हम बात करते हैं तो फीमेल में जनरल ओबीसी को लगभग 85 नंबर और एससी एसटी और एससी एसटी को 80 नंबर तक उनका सिलेक्शन का चांसेस बन जाएगा। ये मैं कट ऑफ बता रहा हूँ किसके लिए, फिजिकल के लिए, कि फिजिकल के लिए इतने बच्चों को इस कट ऑफ तक बच्चों को बुलाया जा सकता है। फिर आपका होगा फिजिकल। फिजिकल भी आपका नॉर्मल नहीं होने वाला है, फिजिकल भी आपका बहुत टफ होने वाला है। तो फिजिकल की तैयारी भी आप साथ साथ करते रहिए अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। पूरा डाटा जब आ जाएगा निकल कर मेरे सामने, मैं वो भी आपको बता दूंगा, लेकिन फ़िलहाल आप इतना समझ लीजिए कि कंपटीशन आपका आसान होने वाला नहीं है। ठीक, तो वीडियो आपको कैसी लगी, इसके संबंध में आपके क्या विचार हैं, अपनी राय मुझे कमेंट करके भी बता दीजिएगा। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।